नमस्कार दोस्तों मैं उदेलाड फिर एक बार स्वागत करता हूँ आप सभी के चहिते चैनल एंडियन मुर्गी पालन में विड़े देखने वाले हर किसान भाई यहो मुर्गी पालक भाई के आज के विडियो में तहे दिल से बहुत-बहुत स्वागत दोस्तों दुनिया का सबसे बहुतरीन व्यवसाय हैं मुर्गी पालन का और दुनिया की सबसी आच्छी खासी ब्रीड है दोस्तों देशी मुर्गी मुर्गी पालन के इस व्यवसाय में दोस्तो इंकुबिटर याने आधुनिक तंत्र याने चूजे निकालने वाली मशिन का इस्तमाल करना सव प्रतिशत बहुत बढ़िया और सबसे इंपोर्टन्ट ऐसा कहना गलत नहीं होगा इसलिए दोस्तो आपने जो थमनेल में देखा टाइटल में पड़ा सभी बाते सच है दोस्तो हाँ आपके घर तक 1000 की लागत में दोस्तो आपको इंकुबिटर पहुचाया जाएगा इसका मतलब है दोस्तो कि आप घर बटे 1000 रुपे में इंकुबिटर मंगवा सकते हैं उसके दोस्तो बरसात के मोसम में गरजने वाले बादल और साथ ही में दोस्तो वहाँ पर जो है कड़कने वाली बिजली अगर इसकी बात हम करते हैं तो दोस्तो मुर्गिया कॉंसेंट्रेशन के साथ कभी अंड़ों को वहाँ पर रोटेट करके चूजें निकाल नहीं सकती है अस सक्षम है सूस करती है ऐसे में दोस्तों हाथ पर हाथ धरे रखकर हम तो नहीं वैट सकते क्योंकि आने वाला मोसम है दोस्तों सर्दियों का और सर्दियों के मोसम में दोस्तों मुर्गी पालन के व्यावसाय में होने वाले बढ़ोतरी बहुत ज्यादा होती है लाखों की उजवान सोचता है कि मैं मुर्गी पालन के व्यावसाय को बढ़ाता रहूं लेकिन दोस्तों अलग-अलग मोसम में आने वाली कठिनायों के कारण वहां आगे नहीं बढ़ पाता है जैसे बरसायत के मोसम में दोस्तों जो गर्णने वाले बादल और कड़कने वाली बिजली ह बढ़ने वाली सर्दी और गर्मियों के मोसम में जो बढ़ने वाली गर्मी है इसके कारण वश्त वह मुर्गी दोस्तों साल भर मेंた ज्यादा ज्याधा एका दूसरी बैच आच्छी निकाल सकती है लेकिन दोस्तों आगर आप चूझे निकालने वाली मशिन यानी का इस्तमाल करना पड़ेगा कौन देगा आपको अच्छा इंकुबिडर किसकी मिलेंगे अच्छी फैसिलिटी दोस्तों किसी एहरे गहरे नत्तुक एहरे के पास इंकुबिटर लेने से अच्छा है कि जिस पर विश्वास हो जो जानकारी दे सके हर बात के लिए हम जिसे एड कहता हूं कि दोस्तों मैं कमाने के लिए नहीं तो जमाने के लिए आया हूं दोस्तों यानि आपके लिए क्योंकि जब इंकुबिटर बेचने वाली कंपनिया कहती है सोचती है बोलती है कि हम आपको बढ़िया से बढ़िया इंकुबिटर मुहया करेंगे लेकिन दोस्तों ह हम मुर्गी पालक भाईयों को बढ़ाने वाले हैं उनको आगे लेकर जाने वाले दोस्तों क्या है इंकुपीटर कैसा है इंकुपीटर लाइव डिमों के साथ देखिए उसके बाद आपके मन को अच्छा लगए आपको पसंद आए तो ही दोस्तों आप यहां पर 84-82-62-62-62- पूरी जानकारी लेने के बाद इंकुपीटर की खरीद कर सकते हैं और यह नंबर है दोस्तों खुद मेरा यानि उद्धैलाडका 84-81-82-62-62-62-62-62- इस नंबर पर मुझसे बात कीजिए और उसके बाद सभी तसल्ली होने के बाद इंकुपीटर की खरीद आप कर सकते तो इसलिए दोस्तों विडियो शुरुआत से लेकर अंतर तक देखिए पसंद आये तो लाइक कीज़े ज़्यादा-ज़्यादा किसान भाईयों के पास और मुर्गी पालक भाईयों के साथ बेरोजगार यहाँ तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कीज़े शेयर कर कर देंगे तो आने वाला हरुड़ आपको देखने को मिल सकता है और कवी समस्या हो दोस्तों आपके मन में तो कमेंट सेक्षन में लिख कर भेज़े आने वाले वीडियो के साथ आपको सभी सोलूशन दिये जाएगे तो देखें दोस्तों यहाँ सबसे इंपोर्टन बात क्या है कि जब इंकुबिटर की खरीद करती इससे पहले दोस्तों आप सभी से इतनी गुजारी से दोस्तों की इंडियन किसान हमारा नया यूटूब चानल है दोस्तों उसे क्रिपाया सब्सक्राइब कीज़े इसलिए दोस्तों डिस्क्रिप्शन में चार महा का बरसात का मोसम होता है अभी बरसात आ चुके है कहीं आने वाली है तो ऐसे में दोस्तों क्या होता है असल में कि बरसात के मोसम में जो है दोस्तों वहां पर गरजने वाले बादल कड़कने वाले बिजली इसके कारण जो हमारी मुर्गी होती है दो कॉंसेंट्रे सर्दियों का और उसमें बहुत ज्यादा डिमांड रहती है और हर किसी का टार्गेट तो होता यहीं दोस्तों वहां पर आने वाला सर्दियों का मोसम तो इसलिए दोस्तों आपको इंक्विटर लेना तो सव प्रदिशत सही बात हैं लेना ही पड़ेगा दोस्तों क्यूंकि द दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में बताया आप महां पर जाकर देख भी सकते हैं दोस्तों फिर इंक्विटर जो हम देते हैं तो कौन-कौन कौनसा इंक्विटर जाएगा और आज आम आपको लाहीव डेमो भी दिखाया जाएगा तो दोस्तो जुड़े रहे आखिर तक बस आपसे इतनी विनती है सब्सक्राइब रहा होगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए तो देखे दोस्तो हमारे और दूसरी कमपोनियों में क्या फरकर दोस्तो बहुत ही खुशी की बात है कि पिछले दो महने के सेल के अनुसार दोस्तो भारत वर्ष में हमारा इंकुबिटर का सेल दोस्तो इतना बढ़ चुका है कि हम भारत वर्ष की टॉप पाच इंकुबिटर बेजने वाले कम्पोनियों में हमारा शुमार हो चुका है, दोस्तों ये आपके प्यार दुला से है're दोस्तों और आपके प्रोच्छान के वज़ए सी प्रेम्दुलार ब्यार और प्रोच्छान रखते चलिए, दो दोस्तो आपके पास मशीन सही से ना पोचे गलत पोचे या डैमेज निकले कहे टूट फूट गई तो दोस्तो आपको यह मशीन नई की नई देने की जिम्मेवारी responsibility हमारी है दोस्तो इसलिए हमारी पहली खासियत की जब चीज यहां से आप तक निकलती है तो अगर हो तो दोस्तो डैमेज चीज की fully replacement 100% आपको दी जाएगी इसलिए डैमेज होना यह आपकी problem नहीं तो हमारी यह दोस्तो इसलिए machine डैमेज निकलती है तो आपको 100% नई machine replace करकी दी जाएगी दूसरी सुविदा दोस्तो यहां पर देखिए कि हम 3 माह तक अंदर के controller adapter fan अगर खराब होता है तो दोस्तो आपको यह सभी parts नए भेजे जाएंगे 90 दिन तक आपका part अगर खराब होता है तो आप हम तक भेजिये हम उसे वहां पर कुरियर के द्वारा आपको change करके नया part भेज देंगे लेकिन इसके लिए दोस्तो आप आगर वहां पर सोचेंगे कि 1000 वाली एक safety kit ले लिलते दोस्तो जिसमें controller adapter और पंखा अलग से आता है तो दोस्तो आपका part जब खराब होता है तो आपको क्या करना है वह part निकलना है नया part लगाना है आपके पास हमने जो एक्स्ट्रा भेज भी निकल जाएंगी और दोस्तो आपको कोई तकलीफ भी नहीं होगी इसलिए दोस्तो 90 दिन तक बेफिक्र है आपको हर part वहां पर दिलवाया जाएगा उसके बाद दोस्तो तीसरी सबसी important facility जो दूसरी कंपनिया नहीं देती है कि दोस्तो अंडे चुनने से लेकर चूजे निकलने तक का मारगदर्शन यानि दोस्तो आपका एक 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 अंडा किस तरह से चुना जाए कैसा रखा जाए इससे लेकर किस तरह से टिक किया जाए चूजे कब निकलते है कैसे निकलते है कब क्या करना है 21 दिनों का पूरा मारगदर्शन आपको free of cost में आप से एक भी र दोस्तो कि हमारा जुड़ा दोस्तो आपके दिल के साथ है हमने आपके दिल में घर कर लिया है दोस्तो और इसी घर के साथ दोस्तो अभी आपकी जेब भरने का समय आ चुका है इसलिए दोस्तो इंकुबिटर के साथ आपको कुछ भी नहीं आता होगा नॉलेज नहीं होगा तो अंडे चुन्ने से लेकर चूजे निकलने तक पूरा मार्गदर्शन किया जाएगा उसके साथ दोस्तो चौथी और important facilities की चूजे निकलते हैं तो उनकी brooding किस तरह से किया जाएगा उनको कब कितना तापमान दिया जाएगा सभी बाते बताई जाएगी और आखिर में दोस्तो आपको एक वीडियो भेजा जाएगा टीका करन किया और अलग से 48 दिन का knowledge भी दिया जाएगा यानि आपको अकेला कभी छोड़ा ही नहीं जाएगा दोस्तो इसलिए मैं कहता हूँ कि मैं यहां पर दोस्तो कमाने के लिए ने तो सिर्फ जमाने के लिए यानि आपके लिए आया हूँ दोस्तो आखिर में आप पर छोड़ता हूँ आपको लेना है नहीं लेना है आपकी बात है दोस्तो अभी आपको लाइव डेमो दिखाता हूँ उसके बाद वीडियो और बहुत बढ़िया होने वाला क्यूंकि दोस्तो आपको semi-automatic लेना है fully automatic ल दिखाएंगे अंदर से बाहर से और उसकी facilities बताएंगे इंकुबिटर कैसे चलता है कितना कंट्रोल करता है तापमान कैसे लाइट चालू बंध होती है सभी दिखाया जाएगा अभी यहां से आगे आपको जैलाड सर पूरी जान कर देंगे लेकिन उसके बाद दोस्तों मे आज हम देखेंगे कि सव अंडेव की मशीन इंकुबिटर मशीन का demonstration देखने वाले हैं इसमें कौन-कौन सी चीज़े आती है और उसका यूज क्या है यह आज हम पूरी तरह इस demonstration में देखने वाले हैं तो दोस्तों यह मशीन आज हम खोल के दिखेंगे इसके साथ में क्या क कि दोस्तों इसका इसके साथ एक temperature controller रहता है इसमें temperature पूरा set करे वाला रहता है इसमें इसको आपने हाथ ने लगाना है अब यह work कैसी करते है आज हम आपको दिखाएंगे यह देखिए यह 37.7 को यह बंद हो जाएंगे इसमें जो हमने temperature set करे वाला है और 37.5 को यह बंद हो जाएंगे अब देख सकते है temperature बढ़ रहा है एक्जैक्ली 37.7 को यह बंद हो जाएंगे अब दिख सकते हैं लाल पांदर से जली वाले हैं देखो दोस्तो 36 यह देखो 37.7 कुबल बंद हो गए है अभी मैं जैसे ही डखकन खुलूगा देखो टेंपरेचर कम होते जाएगा यह देखो जैसे यह sensor मैं दूर लूँगा टेंपरेचर आपने आप कम होते जाएगा अब बल्प चालू हो जाएगे देखो दोस्तो पूरी तरह बल्प चालू हो गए यह चालू बंद जो temperature काम होता है यह पूरा यह sensor का काम रहता है यह देख सकते आप यह sensor यह आपको पूरा अंडो के बिच रखना है जिससे की टेंपरेचर जादा नहीं होंगा और कम हो तो बल्प आपने आप चलेंगे तो दोस्तों इसका यूज आपको कैसा करना यह भी बता देता हूं मैं इसके कारण वा अंदर पाने गिरेगा यह मग भरके रखने के बाद आपको कम होने के बाद इसकी लेवल मेंटेन करनी है और यहां को आपको सव अंडो एक सरीके से बिटाने हैं और उनके ऊपर एक कौन से भी स्केच पेंस या इससे निशान करना है वो इसके वास्तिकी आ कि बाद नीचे जाएंगा और उपर आएंगा इसा आपको दिन में दो बार करना है क्योंकि आपके समझ में आएगा कि हमने कौन सा आंडा नीचे कर आया क्लिए को सा उपर करने का है तो दोस्तों यहां पर जैईलार ने उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि बहुत जबरदस्त नौलिज उन्हें आप तक प्रवाइड किया है दोस्तों बहुत बढ़िया तरीके से उन्होंने प्रेजेंट किया है तो उनके लिए बहुत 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 वहाँ पर शुक्रिया करते हुए वीडियो और एक बार आपके सामन शुरू करता हूँ दोस्तों देखिए इंकुबिटर तो आपने देख लिया दोस्तों सवांडों का आपको सेमी आटोमेटिक थर्मकॉल वाड़ी का इंकुबिटर दिखाया गया है दोस्तों यह हमारी मुर्गी पालक भायों के लिए सबसे बहतरीन लेकिन यहां पर आपको कम से कम लागत में व्यावषाय शुरू करने में सक्षम हो सकते हैं दूसरी बात दोस्तों कि इंकुबिटर कॉन सा ले सेमी आटोमेटिक ले या फुल ले आटोमेटिक तो दोस्तों हर कोई सोचता है निया जंजट से हमें छुटकारा मिलेंगा लेकिन दोस्तों एक बास सोचिए कि आगर आपके पास सुभा और शाम को वहाँ पर 10-10 मिनिट का समय होगा तो आपके लिए परियापत मातरा में semi-automatic incubator बहुत बढ़िया रहेगा तो आप सव प्रतिशत semi-automatic incubator लीजिए नहीं तो आप fully automatic ले सकते हैं लेकिन दोस्तों semi-automatic और fully automatic incubator कौन सा भी लीजिए 3000 रुपे का राशी में फरक है दोस्तों और आप बेवज़ा 3000 की investment कीजिए क्योंकि आप बहुत ज्यादा गरीब है दोस्तों बेरोजगार है आपके सिर्पर वहाँ पर जो है दोस्तों मंडरा रही है ऐसे में 3000 बहुत बढ़ी राशी होती है दोस्तों इसलिए आप सोचिए आपके मन का सेवाल siemi automatic यह Тем में हो वहां पर दोस्तों फुले triopяти यह तो आपको समझ में आगया लेकिन दोस्तों було को सकते चोटे चोटे बचे ही यह वहां पर चुहे हो दोस्तों उनको thermocalls का incubator लेना साहिब उत नहीं होगा यानि इंकुबिटर थर्माकॉल का लेते हैं और घर में चुहे या छोटे बच्चे तो दोस्तो उनको तोड़ सकते हैं ऐसे में प्लाइवड बॉड़ी का लीजिए लेकिन आपके घर में चुहे नहीं है छोटे बच्चे नहीं त बैटता है लेकिन अगर हम यहां पर प्लाइवड बॉड़ी के इंकुबिटर में एक हजार की राशी इन्वेस्ट करें तो छे हजार में दो सेमी आटोमेटिक थर्मा थर्माकॉल बॉड़ी के सवांडो के इंकुबिटर हमें मिल सकते हैं तो आयसे में दोस्तों यह सोचना भी गलत नहीं आखिर में आपके वहां पर क्या राय है उसके आनुसर आप लीजे और जो सोच कर लेता है दोस्तों वह बार बार गलती नहीं करता है आपको इंकुबिटर खरीदना या अलग से कुछ सवाल पहुचने पूचने है दोस्तों तो अधिक जानकरी के लिए आप 3,000 की चीज लेके आप माहा में 4,4,6,6,000 या 10,000 कमा सकते आज की दुनिया में 10 लाग डालके हजारों की इंकम भी नहीं मिल पा रही है तो हजारों की वहां पर इंवेश्मेंट करके लाखों का मुनाफ़ा देने वाल दुनिया का एकलोता व्योसा है दोस्तों मुर्गी प पर आपके जो बुरा समय यानि के आपके तकलीफ में आपको साहता कर सके आएसे वेक्ती से लीजिए और दोस्तों मैं आपके लिए तो समय समय पर वहां पर फोन के जरीए तो जानकारी देता रहूंगा लेकिन दोस्तों हमारी फैसिलिटीज देख लीजिए कि डामेज नि लेकिन समय की मांगे दोस्तों इंकुबीटर का इस्तमाल करना बिने इंकुबीटर के इस्तमाल किये हुए आप सव प्रतिशत आगे नहीं बढ़ सकती तो दोस्तों इसके बारे में आपका क्या खयाले कमेंट सेक्शन में लिख कर वेजिए वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दिए ज्यादा ज्यादा किसान भाईयों के पास पेजने के लिए शेर कीजिए उसके लिए परसनल वाटसप नमबर वाटसप ग्रूप टेलीग्राम ग्रूप फेस्बूक इंस्टाग्राम स्नैपचैट का आप ज़रूर इस्तमाल कीजिए और रही बात दोस्तों सब्सक्राइब की तो वीडियो के दायतर नेचली साइड में आने के बाद देखाए देने वाले लाली शान को दच कर देजिए उसके बाद कलर चेंज हो जाएक और बगल में घंटे आइंग इस नोटिफिकेशन को आन कर दो ताकि आपको आने वाला हर उड़े देखने को म मिल सके तो दोस्तों आएसा एक नहाए वड़ी लेकर मैं आपका दोस्तों लाड़ा आप सभी के चाहिते चैनल इंडियन मुर्गी पालन में आपको सदेव मिलता रहूंगा तब तक कि लिए मेरी हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत-बहुत आभ के तोस्तों अईद।